सिस्ट क्लास सुप्रभातम नमौना चात्रों आपने धातू के बारे में जाना कि धातू किसे कहते हैं ठीक है अब धातू में ही लकार होते हैं अब लकार के बारे में भी जान लेना जरूरी है तब हम धातू रूप के उपर आएंगे देखो लकार किसे कहते हैं लकार जैसे क थाफ ची मैं हंधि में बड़ा होगा की तीन परकार के काल होते हैं बरतमान काल Bhootkaal भविशय काल ज année इसे इंगरिश में कहते हैं पास्ट पास्ट परजैंट और फ्विचर ठीग है तो इसी प्रकार से संस्कृत में लकार होते हैं मतलब पास्ट के लिए कौन सा लकार हैं लंग लकार और मतलव भविश्य के लिए, फ्यूचर के लिए लिटलकार, वर्तमान, ठीक है, प्रिजेंट के लिए लटलकार, यह संस्कृत में, और बाकी आज्ञार्थक, मतलव आज्ञादेने के लिए लोटलकार, और चाहिए के अर्थ में वीदिलिंग लकार, ठीक है, तो इस प्रकार से यह पांच लगार होते हैं तो वो लगार कहते हैं काल को संस्क्रित में जैसे हिंदी में आपने वर्तमान भूत और भविष्य तीन प्रकार के काल पड़े होंगे तो संस्क्रित में इसको लगार कहते हैं तो संस्क्रित में मुख्य पांच लकार हैं, संस्क्रित में मुख्य पांच लकार हैं, वैसे तो दस लकार हैं, लेकिन मुख्य रोप से जब से सबसे ज़्यादा प्रयोग तो होते हैं, वो हैं पांच लकार, वो कौन कौन से हैं, लट लकार, लंग लकार, रिट लकार, लोट लटलकार और विदिलिंग लगार अब देखिए जो लटलकार है वह वर्तमान काल में परियुक्त होता है लटलकार का परियोग वर्तमान काल के लिए किया जाता है और लंग लकार का परियोग भूत काल के लिए किया जाता है लिट लकार का परियोग भविश्य काल के लिए किया जाता है और लोट लकार का परियोग आग्यार्थक में किया जाता है और विदिलिंग लकार का परियोग चाहिये के अर्थ में किया जाता है वर्तमान काल का मतलब तो आप समझते होंगे कि वर्तमान किसे कहते हैं तीन परकार के काल होते हैं जैसे कि आपको पता है वर्तमान भूद और भविश्य काल का मतलब होता है समय अभी एक समय है जो वर्तमान है जो इस समय है आप जो पढ़ रहे हैं इस समय बढ़ाई कर रहे हैं इस वीडियो को देख रहे हैं कब देख रहे हैं वरतमान में देख रहे हैं तो इसको कहेंगे वरतमान काल आप इसमें वरतमान काल में क्या कर रहे हैं ठीक है तो उसे वरतमान समय कहते हैं कि इस समय जो भी आप कारे कर र बीता हुआ काल, बीता हुआ समय, क्या आपने कल पढ़ाई की थी, क्या कल आपने हुमबर्क किया था, ठीक है, तो उसे कहेंगे भूतकाल, तो किया था पास्ट के लिए, आपने कोई काम पास्ट में, भूतकाल में किया, ठीक है, भूतकाल में कोई क्रिया की, तो भूतकाल ज कर ठीक है अब आते हैं भविष्य काल किसे कहते हैं फ्यूचर जैसे कि भविष्य में कल आप क्या करेंगे कल आप क्या करने वाले हैं ठीक है या आप भविष्य में क्या बनेंगे फ्यूचर में आप क्या बनना चाहते हैं डॉक्टर बनना चाहते हैं क्या करना चाहते हैं यह भविष्य काल हुआ यह भविष्य का समय है फ्यूचर का समय है तो फ्यूचर में कोई आपकी प्लानिंग है फ्यूचर में आपको क्रिया करना चाहते हैं फ्यूचर में कोई कारे करना चाहते हैं तो फ्यूचर के लिए किसी काल बदूँगा भविश्य में मैं डौक्टर बनूँगा तो भविश्य में आपको ग्रिया करने वाले हैं तो भविश्य के लिए फिर लिट लकार का परएख होता है ठिक है अज्ग है आग्यार्थ के देना आज्या का मैंन होती है। जैसे आप क्लास में टीचर से बाहर जाने के पूछना किसी से आपको कोई ना कोई चीछ आपने अपने मता पिता से भी घर में पूछते हैं तो पूछने के अर्थ के लिए लोट लगार का प्रियोग होता है ठीक है यह होता है आग्या अर्थ आग्या लेना या देना या किसी को आग्या देनी भी है तो वहां पर भी लो यह चाहता हूं मुझे इस बस्तू को चाहिए है हम दोनों को यह वस्तू चाहिए हम दिनों के बस्तू चाहिए तो जहां चाहिए का आर्त होता तो वहाँ पर वीदिलिंग लकार का प्रयोग होता है तो समस्कित में मुख्य पांच लकार होते हैं यह आप लोगों को याद कर लेने हैं का नाम लटलकार लंगलकार रिटलकार लोटलकार और विदिलिंगलकार लटलकार का प्रयोग बरतमान काल के लिए होता है लंगलकार का प्रयोग भूदकाल के लिए होता है लिटलकार का प्रयोग हविश्यकाल के लिए होता है लोटलकार का प्रयोग आग्यार्थक के लिए ह होता है और विदी लिंग लकार का वर्योग चाहिए कि अर्थ के लिए होता है तो इसको आप याद कर लिजीगा ठीक है अन्यवाद